हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा एक विज्ञप्ति जारी की गई है। इसके बारे में हम पूरी जानकारी लेंगे, तो अंतिम तक बने रहना। इसमें हम सारी चीज़ें आप लोगों को बताने वाले हैं। तो ये प्रयोगशाला सहायक की वैकेंसी है समूह ग की, उच्च शिक्षा विभाग में इसको जारी किया गया है और इसकी प्रकाशन की तिथि आज है और यानी कि 5 अगस्त को इसको जारी कर दिया गया है। 25 अगस्त इसकी अंतिम तिथि होगी, तो 25 अगस्त से पहले आप लोग फॉर्म फिलअप कर लें जो भी इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। इसके अलावा हम अन्य महत्वपूर्ण चीज़ें भी देखते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है इस एग्ज़ाम से रिलेटेड, कितनी वैकेंसी है, क्या इसकी योग्यता रहने वाली है, इन सभी को हम यहाँ पर डिटेल में जानकारी लेंगे। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर कोई भी फर्जी प्रमाण पत्र वगैरह यहाँ पर नहीं फिल करना है, क्योंकि आप लोगों को फिर बैन कर दिया जा सकता है। तो इस तरीके से आप लोग अगर सही है सारी चीज़ें तभी आप लोग इस फॉर्म को फिलअप करें। एक बार देख लेना इसमें कौन-कौन सी चीज़ें मांगी गई हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं उच्च शिक्षा विभाग उत्तराखंड में ये 107 वैकेंसी आप लोगों को देखने को मिलेगी। ठीक है, तो कुल पदों की संख्या यहाँ पर 107 है और इसका जो वेतनमान है आप लोगों को लेवल 4 देखने को मिलेगा। अगर हम बात करेंगे इसकी अनिवार्य शैक्षिक अर्हता, जो कि आप लोगों के लिए क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, इंटरमीडिएट होना चाहिए साइंस बैकग्राउंड से, तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। प्रयोगशाला से संबंधित विषय होने चाहिए आपके पास। अभी हम देखेंगे इसमें कौन-कौन से विषय आप लोगों के हो सकते हैं, जैसे आपके फिजिक्स है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी, ये सभी आपके अगर सब्जेक्ट रहे हैं तो आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर देखेंगे अधिमान्य अर्हता भी है। अधिमान्य अर्हता का मतलब होता है इसके अलावा अगर आप लोगों के पास ये अर्हताएं हैं, ये योग्यता है, तो आप लोगों को वहाँ पर प्रेफरेंस दी जाएगी। जैसे आप लोगों के पास प्रयोगशाला विषय से संबंधित मान्यता प्राप्त स्नातक होनी चाहिए आप लोग, यानी कि आप लोगों का बीएससी वगैरह होना चाहिए। अगर आप लोगों ने ग्रेजुएशन बीएससी से कर रखा है तब भी आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और बीएससी किसी भी सब्जेक्ट से, ठीक है, जेडबीसी भी हो सकता है, पीसीबी भी हो सकता है, तो ये इन सभी सब्जेक्ट से अगर आप लोगों ने ग्रेजुएशन किया है तो आप लोग फिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास छः माह का अवधि का प्रमाण पत्र है कंप्यूटर का, तब भी आप लोग इसमें प्राथमिकता पा लेंगे। तो ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर एनसीसी का बी प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए। तो और इसके लिए अगर हम एज लिमिट की बात करेंगे दोस्तों, तो 18 से 42 वर्ष इसकी एज लिमिट होती है और जो कैटेगरी वाले होते हैं उनके लिए 5 साल की छूट होती है, तो आप लोग इसको भी यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये था। उसके अलावा आप लोग यहाँ पर देखेंगे आ, किस सब्जेक्ट में कितनी वैकेंसी अगर हम देखें तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। भौतिक विज्ञान की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को अनारक्षित की छः वैकेंसी, अनुसूचित जाति की छः छः वैकेंसी है, जनजाति की एक और ईडब्ल्यूएस की तीन और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की दो है और ओबीसी की तीन वैकेंसी है। तो इस प्रकार 18 वैकेंसी है फिजिक्स वालों के लिए और रसायन विज्ञान के लिए भी 18 हैं। अगर हम बात करेंगे जंतु विज्ञान की तो 21 वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसी प्रकार वनस्पति विज्ञान के लिए भी 21 वैकेंसी है और भूगोल के लिए आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं 18 वैकेंसी हैं और ग्रह विज्ञान के लिए दो वैकेंसी है। तो इस प्रकार कुल मिलाकर 107 वैकेंसी यहाँ पर हो जाती है। मनोविज्ञान में भी तीन वैकेंसियाँ हैं और मानव विज्ञान में आप लोग एक वैकेंसी देख पा रहे हैं यहाँ पर। बीएससी गृह विज्ञान से दो वैकेंसी है और शिक्षा शास्त्र शास्त्र में तीन वैकेंसी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये बातें आप लोगों को ध्यान में रखनी है। अगर आप लोग किसी भी सब्जेक्ट से आप लोगों ने ग्रेजुएशन किया है या फिर ट्वेल्थ कर रखा है साइंस से, तो आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो ये तो था इसकी क्वालिफिकेशन की। और अब हम बात करते हैं आयु की गणना किस प्रकार से की जाएगी। तो यहाँ पर कुल 107 पदों हेतु तो आवेदन किया जाएगा। 1 जुलाई 2023 को इसकी जो है आयु की गणना निर्धारित की गई है। अगर आप लोग 1 जुलाई 2023 से यहाँ पर बयालीस वर्ष आप लोगों को अधिकतम आयु हो, हो रही है तो आप लोग इसको फुलफिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों ने जब यूके ट्रिपल एस सी के माध्यम से इस फॉर्म को निकाला गया था तो उस समय 30 जून इसकी 30 जून को ये निकाला गया था और उसमें 1 जुलाई 2020 इसकी सीमा रखी गई थी। तो आप लोगों ने अगर यूके ट्रिपल एस सी के दौरान फॉर्म फिलअप किया होगा तो अब आप लोग उस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो उस समय एज क्राइटेरिया 1 जुलाई 2020 की रही है। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं छूट के बारे में, तो पाँच वर्ष का छूट यहाँ पर दिव्यांगजन को भी दिया जाता है। आरक्षण की अगर हम बात करेंगे तो आरक्षण के बारे में आप लोगों को पता ही है कि यहाँ पर आरक्षण भी दिया जाता है आप लोगों को। तो ये तो था क्वालिफिकेशन। अब हम इसके बारे में थोड़ा सा और जानकारी ले लेंगे, बने रहना, क्योंकि हम यहाँ पर ये देखो ऑनलाइन आवेदन आप लोगों ने करना है। इसके लिए आप लोगों को UKPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, इसका लिंक आप लोगों को मिल जाएगा। और इसके अलावा आप लोगों को क्या चीज़ें हैं जो कि ध्यान में रखनी है इस exam से रिलेटेड, उसको भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। हम यहाँ पर देख लेंगे इसका सिलेबस क्या है, इसको भी यहाँ पर देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर आप लोगों के सामने इसका पैटर्न दे रखा है। तो दो पेपर यहाँ पर होने वाले हैं आपके। पहला पेपर होगा सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन का, जिसमें आप लोगों को 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अधिकतम अंक 100 अंक का होगा, दो घंटे का पेपर होगा पहला पेपर। और दूसरा पेपर जो आपका होगा विषय परक जानकारी, यानी कि जो जिस सब्जेक्ट से आप लोग फिल करेंगे उस सब्जेक्ट में आप लोगों को यहाँ पर पेपर होगा। जैसे अगर फिजिक्स वाले हैं तो फिजिक्स का पेपर होगा, केमिस्ट्री वालों के लिए केमिस्ट्री का पेपर होगा। और ये 200 क्वेश्चन होंगे, 200 मार्क्स का, तीन घंटे का ये समय होगा। तो इस प्रकार से हमारे पास 300 नंबर का पेपर आप लोगों को देखने को मिलेगा।
अब इसके अगर हम सिलेबस के बारे में बात करेंगे तो सिलेबस हम अगली वीडियो में यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल आप लोगों को इसको फिलअप कर लेना है, उसके बाद हम यहाँ पर सिलेबस को भी डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much.